पंडे जी आप कैप का जो विस्टीन चल रहा है इसके फेवर में है कि अगेस्ट है आप मैं तो साथ बिल्कुल फेवर में हूँ और रहूंगा और जहां तक आप समझ रहे हैं यह कैप का जो विरोध आपको दिख रहा है यह विरोध नहीं है यह भड़ास है बिपक्षियों पार्टियों की यह भड़ास है तीन तलाग बिलपास हो गया यह भड़ास है तीन सो सतर हो गया यह भड़ास है पैंती से हो गया यह भड़ास है कि राम जनम भूमी का मबाबरी मजजित का केस इतनी शांती से कैसे निकल गया और एक और खौप कोड़ी नेकर आएगा तीन सो और इसके बाद में लेकर आएगा यह पीओं के लिके आएगा इसके बाद इनको लगता है जनसंक्या कानून लेकर आएगा यह तो खाजाएगा हमको ये कंशन हैं सबको इसकी बज़े से यह सारे के सारे चीन कवों की तरीके दिबिए पक्षी पार्टियों ने लग जाए साली देश में आग़ ना सलग जाए देस का जल जाए साला रेलवे जल जाए तुरा कंट्री जल जाए दिल्ली लेकिन किसी भी आलत में मौधी का भ मेर वःल имеет लोग नामिए मुस्लिम उनको जो सताय हुए आई हैं उनको अगर भारत नागरे 뭘 दे रहा हैं नौन ces लिवयल को क्या प्रिशानी हो सकती हैं इनको तो मोहरा बनाय जा रहा है कि तुम किसी तरह गदर काटो तो तुम्हारे उपर से फिर नहों ने सीधे कर दिये और साब एक बात और बता दू हमारे के कुछ नादान जो हिंदुस्तानी नादान वह यार मोधी जैसा आदमी एक बार सुचना पड़ेगा जो आदमी अपने लिए जीता देश के लिए जीता है पूरे वर्ड में सबसे पावर्फुल आदमी उसको कल चुना गया है बिट्रिश हैडराल की निउस है 31 बोल्ड पूरे वर्ड में मिले सेकेंड नमबर पुतिन को मिले और थर्ड नमबर पे जिन पिंग आया पर ट्रंप आया जिसको सब मान रहे हैं साथ कंट्री ने जिसको पुरसकार दिये पाकिस्तान जैसा कंट्री जो सन 47 सिले के सन 2014 तक एक इंद्रा गांदी के शासनकाल को छोड़कर हमेशा हिंदुस्तान को परिशान करें दे रहता था आज साले को खुद परिशान करके रख रखा है उसकी हल खराब कर रखी है ऐसे आदमी को जो इस आदमी के लिए आप जब गाली देते हैं अब दुख होता है यार कि मतलब कोई आदमी फिर ऐसा करे गाली अगर इस परिके के आदमी को भी हिंदुस्तानी लोग गाली देंगे तो ऐसा कौन करेगा इस देश के लिए मरने मिटने वाली बात है यह बली चीज़ बेको ठीक है आप स